दोस्तों नमस्कार। आज एक जून सन 2022, जून महीने का पहला दिन, शाम सात बजे भारतीय लोहा बाजार के अंदर ज़बरदस्त उतार चढ़ाव चढ़ा, ज़बरदस्त गिरावट, रिकवरी, तेज़ी, सभी का मिला जुला रुख आज बाजार में देखने को मिला। दोस्तों सबसे पहले हम चर्चा करेंगे MS Ingot की प्राइस, उसके बाद ओल्ड आयरन स्क्रैप, फिर MS billet की प्राइस से आपको रूबरू कराएंगे। सबसे पहले मंडी गोविंदगढ़ में आज उतार चढ़ाव के बीच बाजार सकारात्मक रुख के साथ बंद होने में कामयाब रहा और ये सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के भाव देखे गए MS Ingot में। भावनगर के अंदर गिरावट रही, सैंतालीस हज़ार पे भाव बंद हुए और भिवाड़ी के अंदर पाँच सौ रुपये की गिरावट के साथ छियालीस हज़ार पाँच सौ रुपये बंद हुए। दुर्गापुर, गाजियाबाद और गोवा, यहाँ पर भिवाड़ी, दुर्गापुर दुर्गापुर और गाजियाबाद में गिरावट रही पाँच पाँच सौ की और छियालीस हज़ार पाँच सौ भिवाड़ी के भाव बंद हुए। दुर्गापुर में चौवालीस हज़ार और गाजियाबाद सैंतालीस हज़ार पे बंद हुए। लेकिन गोवा के अंदर अच्छी तेज़ी दर्ज हुई, नौ सौ रुपये की अच्छी तेज़ी दर्ज हुई और गोवा के भाव में तेज़ी के साथ बंद होते हुए छियालीस हज़ार पाँच सौ पर। हैदराबाद में पाँच सौ रुपये की गिरावट गई, पैंतालीस एक सौ। हिमाचल प्रदेश में उतार चढ़ाव के बीच दो सौ रुपये की तेज़ी में बाजार बंद हुए छियालीस हज़ार पाँच सौ पर। इंदौर में मामूली गिरावट रही, सैंतालीस हज़ार चार सौ दो सौ की। जयपुर के अंदर भी फ्लैट टू नेगेटिव रहा, कोई खास चेंज नहीं रहे, छियालीस हज़ार तीन सौ पे बंद हुए और जम्मू के अंदर सैंतालीस हज़ार सात सौ यानी दो सौ की तेज़ी थी। कानपुर के भाव, भाव बंद भाव फ्लैट रहे, कोई पिछले दिन के मुकाबले कोई तेज़ी मंदी नहीं रही, छियालीस हज़ार के भाव पे बंद हुए। कोलकाता के अंदर भाव चौवालीस हज़ार सात सौ और लुधियाना छियालीस हज़ार तीन सौ पे बंद हुए। लुधियाना पैंतालीस नौ सौ, एन ई डी और मुजफ्फरनगर सैंतालीस तीन सौ के भाव रहे, यहाँ पे मामूली तेज़ी दर्ज हुई, जबकि मुंबई के अंदर भाव गिरावट के साथ सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के बाद पर बंद हुए। रायगढ़ में तियालीस हज़ार आठ सौ पिछले मही पिछले दिन के मुकाबले सात सौ की गिरावट थी और रायपुर चौवालीस हज़ार के भाव थे, यहाँ भी छः सौ की गिरावट थी। लेकिन राउरकेला के अंदर बाजार में तेज़ी थी और यहाँ दो सौ रुपये की तेज़ी के साथ सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के भाव बंद हुए। रामगढ़ में पैंतालीस हज़ार के भाव थे। पुराना लोहा यानी ओल्ड आयरन स्क्रैप के भी चर्चा कर लेते हैं। आ, मंडी पैंतीस हज़ार पर बंद हुई, दो सौ रुपये तेज़ी। मेल्टिंग स्क्रैप अड़तीस हज़ार दो सौ की तेज़ी, जबकि दुर्गापुर में सैंतीस पाँच सौ और कोलकाता में अड़तीस हज़ार के भाव थे। लुधियाना में उनतालीस हज़ार तीन सौ के भाव थे। MS billet मंडी गोविंदगढ़ 200 की तेज़ी के साथ सैंतालीस सात सौ के भाव बंद हुए। दुर्गापुर के अंदर चौवालीस पाँच सौ और इंदौर के अंदर सैंतालीस हज़ार आठ सौ पे बंद हुए। जयपुर के अंदर छियालीस हज़ार पाँच सौ पे बंद हुए और कोलकाता पैंतालीस दो सौ यानी पाँच सौ की गिरावट थी। लुधियाना छियालीस हज़ार सात सौ, सौ की गिरावट और मुजफ्फरनगर सैंतालीस हज़ार सात सौ यानी सौ रुपये की तेज़ी पे बाजार बंद हुए। दोस्तों, बाज़ारों के अंदर बहुत तेज़ी से उतार चढ़ाव देखा जा रहा है और भारतीय रुपये का की भी अमेरिकी डॉलर के मुकाबले काफ़ी उतार चढ़ाव देखने को मिला। भारतीय शेयर बाज़ार के अंदर भी आज पूरे दिन उतार चढ़ाव रहा और निफ्टी और बैंक निफ्टी ने भी अपने रंग कई बार बदले। दोस्तों, सोना चांदी के अंदर भी यही हाल रहा। सोने चांदी के अंदर यानी चांदी के अंदर तेज़ गिरावट रही और उसके बाद शानदार रिकवरी भी देखी गई। सोने का भी यही हाल रहा। तो दोस्तों, ये था बाज़ार के का एक विशेष विश्लेषण। दोस्तों, एक महत्वपूर्ण चर्चा जो हम आपसे करते हैं हर शो में, खबर निकल के आ रही है कि चीन के अंदर धीरे धीरे कोविड नाइन्टीन के जो कुछ शहरों में लॉकआउट था उसके अंदर अब धीरे धीरे सकारात्मक रुख हो रहा है और वहाँ पे बंदिशें हट रही हैं और वहाँ पर धीरे धीरे लॉकआउट खुल रहा है। ये एक अच्छी खबर हो सकती है इकोनॉमी के लिए, क्योंकि ग्लोबल इकोनॉमी में चीन का हाथ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कच्चे माल की खपत चीन में सबसे अधिक मानी जाती है। साथ साथ आज कृषि उपजों के अंदर भी काफ़ी उतार चढ़ाव देखा गया, लेकिन कुछ सकारात्मक रुख भी बाज़ारों में देखा गया। मेटल के अंदर, कॉपर के अंदर भी उतार चढ़ाव के बीच में बाजार तेज़ी की ओर रुख करते हुए देखे जा रहे हैं। तो दोस्तों, आप हमारे चैनल पर यदि नए हैं और आप पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। गौरतलब है कि बेल आइकन यानी घंटी के निशान को भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हर विश्लेषण आप तक सबसे पहले पहुंच पाए। Ajayastromoneyguru बयालीस कमोडिटीज़ पर लगातार विश्लेषण और खोज खबर आप तक पहुंचाता है, आपको रिसर्च रिपोर्ट प्रोवाइड कराता है, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खबरों से रूबरू भी कराता है। All the very best, good luck, happy trading.